कोई उम्मीद नहीं रखेंगे। रेल मंत्री ही इसमें सबसे ज्यादा कर सकते हैं और रेल मंत्री हम लोग के फेवर में है, इसलिए आप लोग को ट्विटर पे ट्वीट करते रहना है। ट्विटर पे, यहाँ ट्विटर देख लीजिएगा, हैशटैग आरआरबी कैपिटल में, ntpc कैपिटल में, हैशटैग RRB NTPC, यहाँ पर अंडर स्कोर, यहाँ पे उसके for one student one result, one student जो है वो स्मॉल में है, फिर अंडर स्कोर रहेगा एक तो यहाँ अंडर स्कोर, फिर उसमें रहेगा आपका वन रिजल्ट, एक लड़के का एक ही रिजल्ट होना चाहिए। आरआरबी का कहना है ट्विटर खाली रहना चाहिए, बस याद रखिए बबुआ, ट्विटर खाली नहीं रखने देना है। ये आरआरबी की सबसे बड़ी कमजोरी है, किसी भी डिपार्टमेंट की सबसे बड़ी कमजोरी है। और एक चीज और बताते हैं, सबसे बढ़िया बात, हमारे जो रेल मंत्री साहब अभी के जो हैं अश्विनी वैष्णव साहब, ये नॉर्मलाइजेशन के पक्ष में नहीं है। नॉर्मलाइजेशन ये एकदम खिलाफ है, इनका कहना है कि सिंगल रिजल्ट दिया, नॉर्मलाइजेशन क्या मतलब होता है। लेकिन देखिए यहाँ कुछ हद तक आरआरबी सही कि नॉर्मलाइजेशन करना पड़ेगा, लेकिन किस प्रोसेस से करती है वो लड़कों को ही नहीं बताती है। तो ये फेवरेबल इंसान है, इनका भी कहना है 20 गुना रिजल्ट होना चाहिए। मंत्री जी का, अश्विनी वैष्णव सर का हम आपका धन्यवाद करते हैं, आप नॉर्मलाइजेशन के फेवर में मतलब नहीं है, लड़कों के फेवर में बहुत बहुत हम कम से कम एगो मंत्री तो मिला जो लड़कों की बात सुनने वाला है, एक को तो मिला भैया जो समझता है कि लड़कों की पीड़ा क्या है, दर्द क्या है। यहाँ पर इनको आरआरबी वालों ने समझा दिया है कि सर 20 गुना रिजल्ट देंगे तो अनर्थ हो जाएगा। अरे भैया 20 गुना रिजल्ट में कुछ नहीं होने वाला है। जहां 7.5 लाख लड़के क्वालिफाई हैं, एक लाख कुछ लाख लड़के और बढ़ जाएंगे। जब आप 1 करोड़ लड़कों का एग्जाम लिए हैं तो 9 लाख लड़कों का भी एग्जाम ले लेंगे। 3.5 लाख लड़के नौकरी नहीं मांग रहे हैं। मंत्री जी आप समझिए, आपको समझाएगा तो वो अलग डिजाइन से। सारे लड़कों से कहते हैं एक और ट्वीट करना पड़ेगा आपको, हैशटैग रेलवे मिनिस्टर, रेलवे का पहला अक्षर कैपिटल में, मिनिस्टर का पहला, सबका इसमें पहला अक्षर कैपिटल रहेगा। Hashtag railway minister underscore help us, help capital है, अस का यू कैपिटल है। तो एक चीज इसके लिए, इनके लिए भी करना है, ये चाहेंगे तो हो जाएगा, आरआरबी नहीं करने देगी। इन।